दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं व्हाट्सएप की जो कॉम्पिटिटर एप्लीकेशन है उसके बारे में। आपको जैसा कि पता होगा कि जैसे ही व्हाट्सएप ने अपनी प्राइवेसी पॉलिसीज को लॉन्च किया, दुनिया भर के सभी यूजर्स व्हाट्सएप को अब छोड़ना चाहते हैं, यानी यूज नहीं करना चाहते हैं, बट उनके पास एक रिप्लेसमेंट एप्लीकेशन भी होना चाहिए व्हाट्सएप की जगह। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसी के टॉप लिस्ट पे रहने वाले रिप्लेसमेंट एप्लीकेशन के बारे में, आखिर वो कैसे वर्क करता है, क्या क्या फीचर्स है व्हाट्सएप की तरह ही उस एप्लीकेशन में, सारी डिटेल आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel all information bar में। दोस्तों अगर चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे इनेबल कर लीजिएगा, जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिएगा हमारे मोटिवेशन के लिए, और एक वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों 5 जनवरी 2021 को जैसे ही व्हाट्सएप ने अपना प्राइवेसी पॉलिसी, नया प्राइवेसी पॉलिसी लॉन्च किया, तो उस समय जो भी यूजर्स हैं उनकी प्राइवेसी पॉलिसीज को समझा या फिर उसे काफी अच्छे डीपली से उन्होंने समझ लिया। हमने भी आपको समझाया है उनकी प्राइवेसी पॉलिसीज में, खैर अभी तक नहीं देखा है तो जाके वीडियोस को चेक करिए और देखिए व्हाट्सएप की न्यू धर्म संकट पॉलिसीज। अब इस पॉलिसीज में ऐसा ही पॉलिसी दिया गया है कि जो भी यूजर्स है अब व्हाट्सएप को यूज नहीं करना चाहते हैं। अगर आपने प्राइवेसी पॉलिसीज को काफी अच्छे तरीके से समझा है या फिर आपने हमारे वीडियोस को देखा है तो आपको भी सब समझ में आ गया होगा कि अब हमें व्हाट्सएप को यूज करना चाहिए या फिर नहीं, क्योंकि इसकी प्राइवेसी पॉलिसी जो है वो काफी खतरनाक है। बट यहाँ पर जैसे ही व्हाट्सएप ने अपनी प्राइवेसी पॉलिसी लॉन्च की, यहाँ पर दुनिया के सबसे अमीर एलन मस्क ने भी एक ट्वीट किया, वहां पर यह ट्वीट किया यूज सिग्नल। आखिर ये सिग्नल है क्या? सिग्नल मैं आपको बता दूं एक एप्लीकेशन है जो कि आपको प्ले स्टोर पे काफी आसानी से 33 एमबी या फिर कुछ करें इससे ज्यादा एमबी में आपको वो प्ले स्टोर पे अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर इसका जो कंपेयर है वो व्हाट्सएप से इसलिए किया जा रहा है क्योंकि जो व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसीज है उन्हें एक्सेप्ट करना किसी भी यूजर के लिए काफी खतरनाक ही होगा, क्योंकि पॉलिसी ही कुछ ऐसी है। अब प्राइवेसी पॉलिसीज थोड़ी खतरनाक होंगी तो बतौर ये एक यूजर ये बात उसके लिए एक्सेप्ट करना काफी बुरा होगा या फिर उसके पर्सनल बातों से लेकर काफी बुरा होगा। वो यही चाहेगा कि व्हाट्सएप वो यूज नहीं करना ही चाहेगा, इससे ज्यादा कुछ नहीं चाहेगा। क्योंकि मैं भी यही चाहता हूं कि अब मैं इस नई पॉलिसी के साथ व्हाट्सएप तो मैं यूज नहीं करूंगा। और यहाँ पर जो सबसे टॉप पे एप्लीकेशन आ रहा है वो है सिग्नल एप्लीकेशन। अब सिग्नल एप्लीकेशन के बारे में मैं आपको कुछ सिमिलर चीजें बता दूं, जैसे व्हाट्सएप में आपको फीचर्स देखने को मिलते थे वैसे कुछ फीचर आपको सिग्नल में भी देखने को मिलेंगे, एक नहीं बल्कि कई सारे फीचर। आप सिग्नल को अगर यूज करना चाहेंगे तो आप कम से कम 2-4 दिन अगर यूज करेंगे तो आप भी यहाँ पर कंफर्टेबल फील करेंगे व्हाट्सएप की ही तरह। अब आप जान लेते हैं कि व्हाट्सएप की तरह सिग्नल एप्लीकेशन में आपको क्या-क्या फीचर देखने को मिलते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर लॉक फीचर के बारे में। जैसे आपको व्हाट्सएप पे फिंगरप्रिंट यानी फिंगर की से लॉक करने का एक ऑप्शन देखने को मिलता था, यहाँ पर भी आपको एक पिन और फिंगरप्रिंट लॉक करने का ऑप्शन भी देखने को मिलता है, जो कि बायोमेट्रिक लॉक कहा जाता है। अब यहाँ पर व्हाट्सएप की ही तरह आपको यहाँ पर ग्रुप चैट्स भी देखने को मिलते हैं, ग्रुप आप भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। साथ ही साथ आप यहाँ पर वीडियो कॉल, वॉइस कॉल भी कर सकते हैं, स्टेटस भी अपलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अपने कंटेंट के साथ एक अच्छा सा ग्रुप क्रिएट करके चैट भी कर सकते हैं। कई सारे ऐसे फीचर हैं जो व्हाट्सएप की ही तरह यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। ग्रुप हो गए, वीडियो कॉल हो गए, चैट्स हो गए, किसी भी फोटो या वीडियो को अगर आपको भेजना है किसी दूसरे कॉन्टेक्ट तक, वो भी आप कर सकते हैं। साथ ही साथ जब आप पहली बार इसे इंस्टॉल करके लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर भी आपसे आपका नंबर और ओटीपी जैसे कुछ ऐसे वेरिफिकेशंस आपको यहाँ पर करना होता है। और सबसे बड़ी बात इस सिग्नल एप्लीकेशन की मुझे सबसे अच्छी यही लगी, जैसे आपका व्हाट्सएप में जो मैसेजेस थे एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक जाते थे, एंड टू एंड इंक्रिप्टेड होते हैं, वैसे ही आपको सिग्नल एप्लीकेशन में भी आपके जो मैसेजेस है फर्स्ट पर्सन से सेकंड पर्सन तक जब जो जाते हैं वो एंड टू एंड इंक्रिप्टेड होते हैं। अब यहाँ पर थोड़ी सी मैं आपको बता दूं एंड टू एंड इंक्रिप्टेड के बारे में। यहाँ पर व्हाट्सएप भी कहता है कि हमारे messages end to end encrypted है और यहाँ पर सिग्नल भी कहता है हमारे messages end to end encrypted हैं। अब बात यहाँ पर आ जाती है कि ये एंड टू एंड इंक्रिप्टेड क्या है, यानी कि फर्स्ट पर्सन से जब सेकंड पर्सन में आपका मैसेज जाता है तो इसके बीच में आपका मैसेज कोई भी हैक या फिर पढ़ नहीं सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर व्हाट्सएप और सिग्नल एप्लीकेशन के बीच इसलिए रेस बनी है क्योंकि व्हाट्सएप का जो नया प्राइवेसी पॉलिसी है वो काफी हटके है। वहां पर सीधा-सीधा यही कहा गया है कि जो भी यूजर व्हाट्सएप को यूज करेगा, यानी इन नई पॉलिसीज के साथ यूज करेगा, उनके जो भी डेटा है वो उनके पेरेंट कंपनी फेसबुक और इंस्टाग्राम के साथ शेयर होंगे, वो भी खुल्लम खुल्ला। तो यहाँ पर जो भी यूजर्स है अगर व्हाट्सएप नहीं यूज करना चाहते हैं तो ये एक बेटर एप्लीकेशन है सिग्नल ऐप के लिए, जो कि काफी सेफ भी होने वाला है, आपकी प्राइवेसी से रिलेटेड काफी अच्छा भी होने वाला है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और एक प्यारा सा कमेंट हमारे मोटिवेशन के लिए जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।